लास्ट वीक मैंने बहुत सारे नए इंट्राडे स्ट्रेजी यूटूब पर अप्लोड किया है तो चलिए देखते हैं आज का इंडिकेटर पर्फॉर्मिंस कैसे रहा है तो जैसे आप पुलबैक इंडिकेटर को चार्ट पर अपलाई करेंगे आपको आपने आप बाई सेल सिगनल के साथ चार्ट पर आ जाएगा आपको अलग से कोई भी सपोर्ट रिजिस्टेंट के चार्ट अपलाई या ड्रॉ नहीं करना पड़ेगा सबसे पहले स्ट्राटिजी को समझ लेते हैं जब भी आपको सेल सिगनल मिलेगा रिजिस्टेंट लेवल पर आपको सेल करना है और जब भी आपको सपोर्ट लेवल पर बाई का सिगनल मिलता है तो आपको बाई करना होगा resistance और support zone के बाहर अगर कोई भी signal आता है आपको ignore करना है तो कैसे trade लेंगे जैसे ही आपको sell side का signal मिलता है आपको या resistance के थोड़ा नीचे आपको sell करना है या नहीं तो कोई भी एक candle जो resistance या pivot line को काट के नीचे की तरफ close दे this is a perfect example stop loss कहां पर रखेंगे signal candle की previous candle होगा आपका stop loss अगर आप इस candle पर sell करते हैं तो target क्या होगा first target second target third target, fourth target जैसे जैसे आपके targets achieve होते जाएंगे आपको आपके जो stop loss है आपको trail करना पड़ेगा तो देखें आज sell signal मिला है 12-15 के candle पर और next candle पर आपका trade होगा क्यूंकि ये जो candle है resistance line को काटके नीचे के तरफ close हो रहा है तो आपको आज bank nifty ने almost 34,333 से लगभग लगभग 200 points का profit दिया है आज bank nifty ने अगर आप options में trade करना चाहते हो तो आप futures के basis पर options में entry ले सकते हो 12-20 candle price की closing क्या है 34,333 तो 34,333 के जो nearest strike price है 34,300 या 34,400 उस strike price के आपको put buy करके चलना होगा अगर sell signal है तो आप put buy करेंगे अगर buy signal है तो आपको call buy करना होगा तो strategy is very simple आप कुछ stocks देखते हैं equity में 3 minutes time frame use करेंगे index में 5 minutes और जब आप equity में trade करोगे 3 minutes strategy same है यहाँ पर देखिए sell signal मिला है resistance level पर और यह candle resistance line को काटते हुए नीचे के तरफ close दे रहे हैं previous candle की high stop loss first target, second target, third target, fourth target और देखिए जैसा जैसा आपके targets achieve होते जा रहे हैं आपको आपके जो stop loss है उसको trail करना पड़ेगा तो almost एक ही दिन पर आप देखिए 1, 2, 3, 4 चारो target achieve हो गए हैं और tech महिंदरा ने एक बढ़िया साज points देखे गया है infosys में भी देखिए इस candle पर 11,5 candle पर trade मिला है और first target तक achieve हुआ है जादा नहीं बट ठीक है power grid में देखिए resistance zone पर sell signal मिला है और यह जो candle है इसके opening resistance level पर ही है और यहाँ पर close हुआ है तो यहाँ पर आपको entry लेना है और targets देखिए पूरे दिन भर आपको power grid ने जो है एक अच्छा return देखे गिया है एक अच्छा movement देखे गिया है यह विप्रो का chart है विप्रो में भी देखिए यहाँ पर sell signal मिला है बट यहाँ पर तो trade नहीं लेंगे इस candle पर trade लेंगे इस candle की closing price पर क्योंकि यह candle resistance level को काट के नीचे के तरफ close दे रहे है stop loss सेम यहीं पर होगा और देखिए almost विप्रो ने जो है 1% के आसपास एक दिन में आपको return दे दिया है Asian paints कोई signal नहीं मिला BPCL BPCL में देखिए मैंने आज खुद BPCL में trade लिया है और मैंने उसका एक short version already YouTube पर upload कर दिया है आप जाके देख सकते हो यहाँ पर देखिए BPCL ने resistance level पर morning पर ही signal दिया है 10-5 के candle पर और यह है आपका entry level और दिखिए पूरे दिन आज BPCL downtrend में ही रहा है BPCL ने almost जो है आज 2-2.5% का return दिया है एक ही दिन में और stop loss दिखिए कितना चोटा stop loss है return दिखिए कितना बड़ा है and compare कीजिए risk के साथ reward को that is all for today अगर आप intraday swing positional trading करते हैं तो यह indicator आप के लिए है इस indicator की मज़द से आप equity, bank nifty, commodities, forex, crypto हर marketplace में trade कर पाएंगे इस indicator को use करने के लिए आप के पास trading view का account होना चाहिए आप mobile and desktop दोनों से चला पाएंगे trading view use करने के लिए कोई extra charges नहीं है indicator related कोई भी queries हो तो आप मुझे whatsapp कर सकते हैं thank you very much for watching वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बाकी मैं आपको कल फिर मिलूंगा तil that time be disciplined because discipline is one of the most important thing to make money in stock market